हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। अब मैंने अपने चैनल में कई दिन से कुछ Unboxing नहीं किया है, तो मैं आज सोचा हूँ आपके लिए कुछ Unboxing करता हूँ। पिछला जो मेरा Unboxing था वो शायद कूलपैड का कूल वन डुअल था, उसका मैंने Unboxing किया था। आज से लगभग पंद्रह बीस दिन पहले की बात है। तब से लेकर आज तक कोई भी Unboxing नहीं हुआ है। तो आज मैं फाइनली आपके लिए लेकर आया हूँ ये बड़ा सा बॉक्स जिसके अंदर है Sony का CX405। जी हाँ, Sony का CX405 इसके अंदर है, साथ में एक किट है, कॉम्बो किट है जिसको मैंने मंगाया था। तो मैं आज आपके सामने इसको Unboxing करने वाला हूँ। तो मैं आपको अभी बता देता हूं कि अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। अगर आपको video अच्छा लगा तो video देखने के बाद आप video को लाइक भी कर सकते हैं और video को दूसरों तक पहुंचाने के लिए आप video को शेयर भी कर सकते हैं। अगर आपको इसके बारे में कुछ ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप मुझे comment कर सकते हैं, मैं आपके सवाल को सवालों के जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए अभी टाइम बर्बाद ना करते हुए जल्द से जल्द इसका Unboxing करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यह है मेरा किट और यह है कैमरा। कैमरा देख सकते हैं, Camcorder हालांकि बहुत ही छोटा है, तो ये मतलब इसका बॉक्स भी काफ़ी छोटा है और इसके अंदर है किट। किट के अंदर भी बहुत सारे कुछ होंगे, मैं उम्मीद करता हूँ, क्योंकि मैं बहुत सारे प्रोडक्ट को मैंने ऑर्डर किया था। कॉम्बो किट था ये, इसको मैंने ऑर्डर किया था। तो यहाँ पे जो है मैं सबसे पहले ये जो Camcorder है इसका Unboxing कर देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि किट के अंदर मुझे क्या क्या और मिला है। यहाँ पे कुछ पेपर वर्क्स है जिसमें आपको कैमरा के बारे में इंस्ट्रक्शंस कुछ होगा, तो वारंटी गाइड वगैरह इसमें आपको इसके अंदर बहुत सारे कुछ मिल जाएंगे। तो इसको मैं अभी फ़िलहाल साइड में रखता हूँ। उसके बाद मैं खोलता हूँ कैमरा की तरफ। तो यहाँ पे है एक एडाप्टर, जो कि इस तरह का ऐसा पिन वाला एडाप्टर मिला है। ये कैमरा को चार्ज करने के लिए होगा। चलिए ठीक है। इसके बाद है यहाँ पे एक केबल। इस केबल से आप कैमरा से इमेज video को कॉपी कर सकते हैं अपने पीसी में, लैपटॉप में। उसके साथ एक है HDMI cable इसके अंदर मिल रहा है। तो चलिए खैर इन सब चीज़ों को छोड़ते हैं, अब चलते हैं कैमरा की तरफ, और कुछ है या नहीं। जी हाँ, यहाँ पे साइड में एक बैटरी भी है। यह है Sony का, बॉक्स में लिखा हुआ था कुछ इसके बारे में। तो यह है बैटरी जिसका यह है twelve thousand four hundred M H का कैपेसिटी वाला बैटरी है। और ये है Camcorder, कुछ इस तरह से आपको लगेगा देखने में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही छोटा साइज है, बहुत ही स्लिम साइज का है। यहाँ पे ये जो लेंस कवर है इसको ओपन करने के लिए, और ये डिस्प्ले है जो कि ये सामने की तरफ भी आप घुमा सकते हो, और इधर से शायद ज़्यादा नहीं घूमेगा, बस इतना ही ये बैंड होगा। और इसके अंदर आपको यहाँ पे HDMI cable साथ में SD card slot आपको मिल जाता है। M2 card भी आप इसमें लगा सकते हो। और इधर है बैटरी के लिए है, ये सिर्फ बैटरी है यहाँ पे और कुछ नहीं लगेगा, क्योंकि बाकी सारा चीज़ जो है यहाँ पे वो लग जाते हैं। और यहाँ पे मल्टी कुछ लिखा हुआ है। जी हाँ, ये HDMI cable आप यहाँ पे लगा सकते हो।
और इधर भी दिया है तो एच डी एम आई केबल के लिए, और साथ में इधर भी दिया हुआ है, पता नहीं इसका क्या है, इसका फंक्शंस यूज करने के बाद ही पता चलेगा। और ये जो केबल है इसमें आप डाटा एक्सपोर्ट कर सकते हो, जैसे कि video और इमेज को आप कॉपी कर सकते हो अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में। साथ में यहाँ पे एक पावर इंडिकेटर है, स्टार्ट स्टॉप का recording का बटन है यहाँ पे, इमेज के लिए यहाँ पे एक बटन आपको मिल जाता है, यहाँ पे जूम इन जूम आउट का ये यहाँ पे मिल जा रहा है। तो इसके बाद चलिए अभी मैं इसके अंदर बैटरी इंसर्ट करता हूँ। जी देखिए ये जो है ऑन हो चुका है। तो कुछ इस तरह से ये काम करेगा। लेंस कवर को अभी मैंने हटाया नहीं है। जी हाँ, तो ये है कैमरा। इसके बारे में इसको यूज करके मैं आपको बताऊंगा ये किस तरह से काम करता है, इसको यूज करके मुझे कैसा लगा, बहुत सारी चीज़ें इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं चलिए अभी आपको ये जो किट मुझे मिला था, किट के अंदर मुझे क्या-क्या और मिला है मैं वो आपको बता देता हूँ। देखिए पूरा का पूरा जो किट है कुछ इस तरह का था, ये एक प्लास्टिक के अंदर आया हुआ है। तो चलिए अभी इसके अंदर कुछ और भी मिल रहा है, जिसके अंदर ये है फोकस की तरफ से है, जहाँ पे लिखा हुआ after register you will be enter to win a free American Express दो सौ पचास डॉलर का प्रीपेड कार्ड मुझे मिलेगा। पता नहीं इसके बारे में कुछ ज़्यादा पता नहीं, इस वेबसाइट पर जाने से इसके बारे में ज़्यादा कुछ पता चलेगा। तो इसको अभी हटाते हैं और इस बॉक्स की तरफ फोकस करते हैं। तो इसके अंदर आपको यहाँ पे साइड में यह है फोकस का और वन ईयर वारंटी इसमें मिल जाती है। साइड में यहाँ पे कुछ पॉकेट्स भी है जिसके अंदर कुछ भी नहीं है, और यहाँ पता नहीं क्या है, इसके अंदर भी कुछ नहीं है। इधर साइड में यहाँ पे इधर भी एक पॉकेट है। तो चलिए अभी मैं इसका जो मेन पॉकेट है, लीड पॉकेट, मैं उसको ओपन करता हूँ। जी हाँ, इसके अंदर बहुत कुछ है। ये जैसे कि ये है एलसीडी लेंस क्लीनर एक मिल जाता है, जहाँ पे यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस वगैरह दिया हुआ है इसको कैसे यूज करना है, इससे कैमरा का लेंस आप क्लीन कर, कर सकते हो। और चलिए मैं इसको ओपन करके अभी आपको दिखा देता हूँ ये किस तरह से है। मैं आपको एक एक करके सारी चीज़ें दिखाऊंगा। देखिए ये यहाँ पे ब्रशेस है, शायद ये ऐसे, मुझे तो समझ में, हाँ ये इस तरह से कैमरा लेंस आप इससे क्लीन कर सकते हो। और कुछ है पता नहीं, तो खैर चलिए इसको हटाते हैं और देखते हैं। यहाँ पे एक और H D M I cable इसके अंदर मिल जाता है, जो कि मुझे एक कैमरा के साथ दिया हुआ, लेकिन उससे अच्छा क्वालिटी का ये मुझे लग रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पे ये काफ़ी मोटा है उससे, ये भी फोकस के तरफ से ही है, फोकस का ही है। और यहाँ पे इसमें कैप्स लगे हुए हैं। तो ये जो एच डी एम आई केबल है ये उससे स्ट्रॉन्ग है, इससे मोटा है, क्वालिटी उससे अच्छा लग रहा है। एक कार्ड रीडर मुझे मिला हुआ है जो शायद मेरे कोई काम का नहीं है, हो सकता है कभी कुछ इसका फ्यूचर में ज़रूरत मुझे पड़ जाए तो इसको साइड में रखते हैं। एक स्ट्रिप मिला है जिसको आप इस बैग के साथ अटैच कर सकते हैं, ये कैमरा में नहीं लगेगा, सिर्फ बैग में लगेगा, तो इसको भी हटाते हैं। एक और बॉक्स है, पता नहीं इसके अंदर क्या है।
इसके अंदर है ये, आ, जो एलसीडी स्क्रीन है इसका, वो स्क्रीन के लिए, ये शायद स्क्रीन में लगाने के लिए होगा, प्लास्टिक्स वगैरह है इसके अंदर, स्क्रीन गार्ड होगा ये। तो इसको यूज कैसे करना है मुझे ठीक से नहीं पता, अगर आपको पता है तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि इसको यूज कैसे करना है। तो चलिए इसको भी छोड़ते हैं। और एक यहाँ पे है ट्राइपॉड, टेबल ट्राइपॉड, देखते हैं ये किस तरह का है। बहुत ही छोटा सा पेन जैसा मुझे तो लग रहा है ये, पता नहीं ये मेरे कोई काम का है भी या नहीं। आई थिंक ये Unboxing के टाइम ही इसको यूज कर सकते हैं। तो खैर इसको भी हटाते हैं। और एक यहाँ पे मेमोरी कार्ड वॉलेट मिल रहा है, जिसके अंदर जब मेमोरी कार्ड्स हम लोग पर्स में रखते हैं या फिर पॉकेट में रखते हैं तो वो टूट जाते हैं, क्रैक हो जाता है, जिससे काम नहीं करता। लेकिन यहाँ पे आप अपने मेमोरी कार्ड्स रख सकते हो, जिससे कार्ड्स डैमेज आपका नहीं होगा। तो इसको भी हटाते हैं। और एक यहाँ पे बहुत बड़ा सा बॉक्स है, जिसके अंदर लिखा हुआ है focus rechargeable battery travel charger, जो कि सोलह सौ एम एच का है, वन ईयर वारंटी भी इसके अंदर मिल जाता है। तो इसको भी चलिए मैं खोलता हूँ। इसके अंदर मुझे ये तीन चीज़ें मिली है, जिससे मैं अपने कैमरा का बैटरी को चार्ज कर सकता हूँ इससे, कार चार्जर से। जब मैं ड्राइव कर रहा हूँ अपने कार में, तब उस दौरान मैं इससे यहाँ पे इंसर्ट करके इसको यूज कर सकता हूँ कार में। खैर इसके बाद है फोकस का एक बैटरी है इसके अंदर, ये भी कैमरा में मैं इंसर्ट कर सकता हूँ। सोलह सौ एम एच की बैटरी है। खैर ये है। इसके बाद यहाँ पे जो ये वाली पिन है, इसको मैं इसमें इंसर्ट करके इसको चार्जर के तौर पर अपने एसी अडाप्टर में चार्ज कर सकता हूँ। साथ में ये जो मेरा कैमरा का अडाप्टर है, चार्जर है, उसमें भी ये मुझे काम में आएगा। तो खैर और क्या बचा हुआ है इसमें, यह सबसे मेन चीज़ जो है वो है यहाँ पे थर्टी टू जी बी का Sony का क्लास टेन का एक मेमोरी कार्ड इसके अंदर मुझे मिल रहा है, जो इससे मैं अपने कैमरा में इंसर्ट करूँगा। अगर ये नहीं मिलता मुझे तो शायद मुझे ख़रीदना पड़ता। और भी कुछ है शायद जिन्हें ये सेपरेट के लिए, सेपरेट करने के लिए इसको यहाँ पे शायद इस तरह से, हाँ हाँ हाँ, ये कुछ इस तरह से आप इसको ऐसे लगा सकते हो, जिससे आपका कैमरा जो है वो सेफ रहेगा और ज़्यादा। सो गाइज ये है पूरा किट, कैमरा के साथ में सारा किट यहाँ पे अवेलेबल है आपके सामने, आप देख सकते हो। मैंने ऑर्डर किया था इसको, हालांकि इसके साथ मैंने किट को भी ऑर्डर किया था, मुझे ज़रूरत था सिर्फ ये, बट जब मैंने देखा कि ये थोड़ा सा अच्छा प्राइस में मुझे मिला है तो मैंने इसके साथ में इसको ऐड कर दिया, जिसके लिए मुझे अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड के करीब पे करना पड़ा है। कैमरा का प्राइस है सेवनटीन, फ्लिपकार्ट में आपको मिल जाएगा सेवनटीन या फिर उसके आसपास में मिल जाएगा, बट मुझे इसको टोटल सारे चीज़ को लेकर के मुझे पे करना पड़ा है ट्वेंटी थाउजेंड के करीब। तो खैर कोई बात नहीं है, अब मैं इसका यूज करता हूँ, यूज करके आपको बताऊंगा कल। इसके बाद अगला video जो आएगा मेरा, उसमें मैं आपको इसका जूम टेस्ट कर, जूम टेस्ट दिखाऊंगा। जूम मतलब हाईएस्ट कितना जूम तक ये अच्छा से पिक्चर क्वालिटी इसका क्लियर है वो चीज़ दिखाऊंगा। साथ में ग्रीन स्क्रीन में दिखाऊंगा कि ये कितना परसेंट सक्सेस है ग्रीन स्क्रीन में।
और उसके बाद मैं आपको इसका स्टेबिलाईजेशन वगैरह ये सारे चीज़ जो जो फीचर्स कंपनी का दावा है इसके अंदर वो सारी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा। बट आपको इंतजार करना पड़ेगा अगला video का, क्योंकि ये सिर्फ Unboxing video था। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा ये कैमरा आपको लेना है या फिर नहीं लेना है, या फिर आपको बताऊंगा आपका प्रोफेशन के हिसाब से आपको ये सूट करेगा या फिर नहीं करेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का ये video अच्छा लगा होगा। video अगर अच्छा लगा तो video को लाइक कीजिए, इस जानकारी को दूसरों तक पहुंचाने के लिए video को शेयर कीजिए। अगर आपका कोई भी राय है, कोई भी सुझाव है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके सवालों के जवाब देने के लिए पूरी पूरी कोशिश करूंगा। और आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, बेल को एक्टिवेट कीजिए। तो फिर मिलते हैं कुछ नई video नई टेक के साथ में। तब तक के लिए bye bye and take care.